हेलो दोस्तों उमीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे दोस्तों फाइनली रेड्मी 9 प्राइम का जो स्पेसिफिकेशन प्राइजिंग और अवेलिबिलिटी है सब कुछ यहाँ पर ओफिशल हो चुका है सब कुछ डीटेल्स में आपको बताऊँगा इसके लब दोस्तों आपको यह भी बताऊँगा कि क्या आपको इस फोन को लेना चाहिए तो सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं यहाँ पर इसे कितने वेरियंट में लाँच किया गया इसकी प्राइजिंग क्या और कब से और कहां से आप इसे खरीद पाऊगे तो दोस्तों यहाँ पर रेड्मी नाइन प्राइम को दो वेरियंट में लाँच किया गया जिसमें से पहले वेरियंट में आपको मिलेगा 4GB की रैम और 64GB की स्टोरेज और प्राइजिंग इसकी रखी गई है 9,999 रुपीज और दूसरे वेरियंट में आपको मिलेगा 4GB की रैम और 128GB की स्टोरेज और इसकी प्राइज रखी गई है 11,999 रुपीज तो यहाँ पर दोस्तों जो रैम है वो सेम है लेकिन तो स्टोरेज है उसे डबल कर दिया गया और 2000 का यहाँ पर डिफरेंस रखा गया है तब इस प्राइज में अब डेमी 9 प्राइम आपको क्या कुछ आपर करता है यह आगे इस वीडियो में हम देखेंगे दोस्तों इन दोने ही फोन को आप 6 अगस्ट से खरीट पाऊ गये सुबे के 10 बजे से Amazon के उपपर या फिर me.com के उपपर तो अगर आप इंटरस्टेड हो तो accordingly आप यहाँ पर प्लाइन कर सकते हो दोस्तों यहाँ पर सबसे बहले हम बात करते है इसके design को लेकर तो यहाँ पर Redmi से कह रहा है Aura 360 design तो basically पीछे के तरफ आपको एक circle मिलेगा और इसी circle में सारा setup आपको यहाँ पर इसके camera का मिलने वाला है तो तीन camera आप देख सकते हैं यहाँ पर इन्होंने vertically set किया है उसके नीचे यहाँ पर एक fingerprint scanner दिया है side में आपको यहाँ पर एक LED flash मिल जाएगा और उसके नीचे और एक सा camera और इसके configuration के बारे में आगे इस वीडियो में हम बात करेंगे तो overall design यहाँ पर अच्छा है दोस्तो plastic body या plastic frame है लेकिन design मुझे काफे यहाँ पर अच्छा लगा है अब एक बात यहाँ पर आपको ध्यान देना है दोस्तो इसका जो मोटाई है जो इसका थिकने से वह 9.1 mm है और 198 g इसका weight है तो हो सकता है आपको थोड़ा मोटा और थोड़ा भारी लग सकता है दोस्तो तो overall design यहाँ पर ठीक ठाक है आप कह सकते हैं डिस्प्ले के मारे में अगर बात करें तो दोस्तों यहाँ पर आपको 6.53 इंच का डिस्प्ले मिलता है फुल हडी इसके resolution है 60 Hz का IPS डिस्प्ले यहाँ पर दिया गया Corning Gorilla Glass 3 के protection के साथ आता है splash proof यहाँ पर इससे बनाया गया है तो यहाँ पर डिस्प्ले के मामने भी अगर आप देखो कि 10,000 के प्राइस के अंदर तो शायद ही आपको कोई फोन मिलेगा जहाँ पर आपको Full HD डिस्प्ले मिलने वाला है तो यहाँ पर यह काफी अच्छा काम किया है protection भी यहाँ पर दिया गया Corning Gorilla Glass 3 का पीछे के तरफ जैसे मैं आपको बता है fingerprint scanner भी है और face unlock का option भी यहाँ पर आपको देखने के मिल जाता है तो display और यहाँ पर security दो नहीं काफी अच्छा काम किया गया cameras के बाने बात करें तो दोस्तों पीछे यहाँ पर 4 camera का setup आपको देखने के लिए मिल जाएगा जिसमें से पहला camera है 13 megapixel का और इसका aperture है f2.2 दूसरा lens है यहाँ पर 8 megapixel का जो की ultra wide lens है 5 megapixel का एक macro और 2 megapixel का एक depth sensor दिया गया है तो configuration price के साब से ठीक टाक है और ठीक टाक performance भी यहाँ पर मिल जाएगा selfie camera है यहाँ पर 8 megapixel का दिया है जिसका aperture है f2.0 तो आपको decent सा performance यहाँ पर camera से देखने के मिल जाएगा चाहिए वो front camera हो या फिर इसका back camera हो performance के लिए दोस्तों यहाँ पर इस बार आपको जो chipset है वो media tech का दिया है media tech का helio g80 जो के octocore processor है तो यहाँ पर पहले के 2 core clock करेंगे 2.2 GHz और cortex A75 के base space है बनाया गया है बागी के check और यहाँ पर clock करेंगे 1.8 GHz और cortex A55 के base बनाया गया है तो दोस्तों यहाँ पर जो performance भी है वो भी आपको काफी अच्छा मिलने वाला है तो प्राइस के हिसाब से यहाँ पर आपको performance मिलने वाला है तो overall यहाँ पर chipset अच्छा chipset है और अच्छा performance भी आपको मिल जाएगा GPU यहाँ पर Malika G72 दिया गया है दोस्तों फोन को दोड़ाने के लिए यहाँ पर बैटरी दी गई है 5020 mAh की तो बड़ा बैटरी है और 18 वाट के charger को यह support करता है लेकिन आपको 18 वाट के charger box में नहीं मिलेगा box में सिर्फ 10 वाट का charger मिलेगा 18 वाट का charger चाहे तो आप अलग से यहाँ पर खरीच सकते हो और USB port Type-C के साथ यहाँ आता है वह इसके बारे बात करें दोस्तों MIUI 11 के साथ आने वाला है और यह Android 10 के उपर चलेगा और यहाँ पर फोन में आपको triple slot मिलने वाला है जो की काफी अच्छे भी बात है 2 SIM लगा पाऊगे प्लस एक microSD card लगा इसके लाँ दोस्तों यहाँ पर आपको 3.5 mm headphone jack लगाने का option मिल जाएगा IR blaster के साथ याएगा सारे sensors भी आपको इस smartphone में मिल जागा वहाँ पर कोई भी कंजूसी यहाँ पर की नहीं गई है तो overall दोस्तों यहाँ पर 10,000 के price में काफी अच्छा package आपको मिलता है Redmi 9 Prime में और य 9,000 का 4G plus 64GB इसके साथ आप जा सकते हो तो यहाँ पर यह तो कोई बड़ी complaint नहीं है और काफी अच्छा यहाँ पर यहाँ पर यह लाँच किया Redmi 9 Prime जिस स्पेसिफिकेशन के साथ यह आ रहा है तो आपको इस फोन कैसा लगा दोस्तों आप ज़रू कमेंट करके बताएए और इंस्टाग्राम का लिंक मैंने दिया है यहाँ पर दिस्क्रिप्शन में तो आप चाहे तो महाँ पर मुझे फॉलो कर सकते हैं अगर आपको कोई क्वेशन है तो आप मुझसे पूछीए महाँ पर डेफिनेटली मैं उसका एंशर दूंगा तो आज के इस वीडियो में इतन नवाट